नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सम्राट सौरभ और आप देख रहे हैं Knowledge Chief। दोस्तों, तीन चैप्टर आपका पहले से कंप्लीट हो चुका है। आज है साइंस क्लास सिक्स का चौथा चैप्टर। चलिए बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, तो आपका चौथा चैप्टर है पौधों को जानिए। आपका चौथा चैप्टर है पौधों को जानिए। चलिए हम पौधों के बारे में देखते हैं। देखिए, पौधों को जो है दो भागों में बांटा गया है, एक है परोतंत्र और दूसरा है मूल तंत्र। परोतंत्र में आ गया पुष्प, फल, तना, पत्ती, नोड, इंटरनोड और कलिका। और मूल तंत्र में आ गया प्राथमिक मूल और द्वितीयक मूल। आप समझ गए कि पौधों को जो है दो भागों में बांटा गया है, एक परोतंत्र और मूल तंत्र। चलिए अब आगे देखते हैं। पौधों को जो है तीन सर्वंगों में वर्गीकृत कर सकते हैं। ये वर्ग है शाक, झाड़ी और वृक्ष। देखिए चित्र के माध्यम से यहाँ पर ये पहला हो गया शाक का पौधा, दूसरा हो गया झाड़ी और तीसरा हो गया वृक्ष। चलिए अब देखते हैं शाक क्या है। हरे एवं कोमल तने वाले पौधे शाक कहलाते हैं। अब देखिए झाड़ी क्या है। झाड़ी, कुछ पौधे में सिराएं तने के आधार पर समीप से निकलती है, तना कठोर होता है परंतु अधिक मोटा नहीं होता, इसे हम झाड़ी कहते हैं। अब देखिए वृक्ष। वृक्ष देखिए, कुछ पौधे बहुत ऊंचे होते हैं, इनके तने सुदृढ़ एवं गहरे भूरे रंग के होते हैं। इसमें शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती है, जिसको हम वृक्ष कहते हैं। अब देखिए लता, कमजोर तने वाले पौधे सीधे खड़े नहीं हो सकते और ये भूमि में फैल जाते हैं, जिसको हम लता कहते हैं। चलिए अब आगे देखिए आरोही, कुछ पौधे आसपास के ढांचे की सहायता से ऊपर चढ़ जाते हैं, ऐसे वृक्ष आरोही कहलाते हैं। तने पौधे को सहारा देता है और जल तथा खनिज परिवहन में सहायता करता है। उदाहरण के लिए देख लीजिए, मनी प्लांट का पौधा जो है आरोही पौधे का भाग है।
अब देखिए पर्णवृत्त, पौधे का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है उसको पर्णवृत्त कहते हैं। अब देखिए फलक, पौधे में चिपटे हरे भाग को पलक कहते हैं। और देखिए ये सीरा क्या है, पत्ती की रेखित संरचना संरचनाओं को सीरा कहते हैं। अब देखिए मध्य सीरा, मध्य सीरा क्या है, पत्ती के मध्य में एक मोटी सिरा दिखाई देती है, इन्हें मध्य सिरा कहते हैं। इस प्रकार जो पत्ती होती है, ये जो पत्तियां होती है इस प्रकार, इसके जो मध्य वाले भाग में जो सिरा होती है इसको हम मध्य सिरा कहते हैं। और जो है सिरा जो है क्या है, सिरा ये वाला जो भाग है इसको हम सिरा कहते हैं। चलिए हम अब आगे देखते हैं सिरा विन्यास। घास की पत्तियों में यह सिराएं एक दूसरे के समांतर होती है, ऐसे सिराविन्यास को समांतर सिराविन्यास कहते हैं। अब देखिए रंध्र, पत्तियों की सतह पर छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिसे हम रंध्र कहते हैं। रंध्र गैस और वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है। प्रकाश संश्लेषण देखिए, पत्तियों प्रकाश और गहरे रंग में एक पदार्थ की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती है। इस प्रक्रम में जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करती है। इस प्रक्रम को हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। चलिए अब देखिए आगे, इस प्रक्रम में ऑक्सीजन निष्कासित होती है। पत्तियों द्वारा संश्लेषित भोजन अंततः भोजन के विभिन्न भागों में मंडल के रूप में संग्रहित हो जाता है। अब देखिए जड़ जो है मुख्यतः दो प्रकार की होती है, मूसला जड़ और रेशेदार जड़। अब देखिए रेशेदार जड़ क्या है। रेशेदार जड़, पौधों की जड़ें एक समान दिखाई देती है जिसको हम रेशेदार जड़ कहते हैं। अब देखिए मूसला जड़, जिन पौधों की मुख्य जड़ सीधे मिट्टी के अंदर जाती है ऐसे जड़ को हम मूसला जड़ कहते हैं। अब देखिए पुष्प के विभिन्न भाग, पुष्प के कौन कौन से भाग होते हैं? बाह्यदल, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्री केसर पुष्प के जो है मुख्य भाग हैं। अब देखिए स्त्री केसर, स्त्री केसर क्या है? पुष्प के केंद्र में स्थित भाग को हम स्त्री केसर कहते हैं।
चलिए अब आगे देखते हैं बीजांड। बीजांड क्या है? अंडाशय में छोटे-छोटे गोल संरचनाएं दिखाई देती है जिन्हें हम बीजांड कहते हैं। चलिए तो आपका चौथा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। और आप लोग जो जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार आपका अगला वीडियो भी आएगा और जल्द से जल्द हम NCERT 6 से 10 तक का कंप्लीट कराएंगे। चलिए हमें इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।